Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi Official Zone. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जेंडर लिंक यानी कि gender school and society का मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर के वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जितने भी थे वो मैं आज आपको क्वेश्चन के साथ विद आंसर भी एक्सप्लेन करूंगी। तो I hope आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हद तक बेनिफिशियल हो। तो दोस्तों अभी तक अगर मेरे चैनल पे आप लोग न्यू हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि नेक्स्ट जैसे ही वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप लोगों से जल्द से जल्द पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। काफ़ी स्टूडेंट की मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी कि इंग्लिश के साथ साथ हिंदी लैंग्वेज में भी मैं इसे अपलोड करूं, तो मैंने पूरी कोशिश करी है कि आप लोगों के आंसर एकदम इंग्लिश के साथ हिंदी में भी अपलोड किए हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। टेलीग्राम चैनल पे मैं इसका आप लोगों को pdf दे दूंगी, तो अगर आप में से किसी ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप लोग टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। Riddhi Official Zone सर्च करेंगे तो आप लोगों को वहाँ पे मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए सबसे पहले हम लोग दो हज़ार सत्रह का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देख लेते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था। पहला आपका था what are gender bias, यानी कि आपको बताना है कि जेंडर बायस क्या है। तो उसका आपको वेरी शॉर्ट में सिर्फ इतना ही आंसर लिखना है, behaviour that show favouritism toward one gender over another, यानी कि आप लोगों को ये बताना है कि जो जेंडर बायस क्या होता है कि जो आपके व्यवहार से जो एक लिंग के प्रति दूसरे लिंग के प्रति क्या होता है पक्षपात दिखाता है, यानी कि मेल और फीमेल में जो आपस में डिफरेंस होते हैं उसको क्या कहते हैं आपका gender bias. Define caste system in India. अब आपको बताना है कि भारत में जाति व्यवस्था को परिभाषित करना है आपको। तो इसमें बताया है कास्ट सिस्टम, एक सेकेंड, इसमें बताया गया है a caste system is a class structure that is determined by birth, यानी कि जो आपका कास्ट सिस्टम होता है वो आपका डिटरमाइन कब से किया जाता है, जब से आप लोगों का जन्म हो जाता है तो तभी से निर्धारित कर दिया जाता है। What do you mean by class, आप क्लास से क्या समझते हैं? तो class is a group of people और thing with something in common, यानी कि जो आपका क्लास होता है वो आपके लोगों और चीज़ों का एक ग्रुप होता है जिसमें क्या होता है कुछ समान चीज़ें होती हैं, यानी कि आपकी उसमें कुछ चीज़ें कॉमन होती हैं, वो आपका क्लास कहलाता है। Explain the term of patriarchy, तो इसमें आपको पितृसत्ता बताना है कि पितृसत्ता जो शब्द है उसको आपको क्या करना है, व्याख्या करनी है। तो patriarchy is a social system in which man hold primary power and predominate in role in political leadership, moral authority, social privilege and control of property. यानी आपको जो बताया गया है उसमें ये बोला है कि पितृसत्ता क्या है, आपका एक सोशल सिस्टम है, यानी सामाजिक व्यवस्था है जिसमें आपके मेल जितने होते हैं वो उनकी प्राथमिक शक्ति को धारण करते हैं, राजनीतिक हो चाहे आपके या फिर आपके मोरल अथॉरिटी के बारे में या सोशल प्रिविलेज के बारे में बताया गया हो, उन सबको क्या करता है, उनकी संपत्ति के नियंत्रण उनकी भूमिका क्या होती है, सबसे प्रमुख होती है, यानी कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। बाकी आप लोगों के अकॉर्डिंग अगर आपने अलग से इसकी डेफिनेशन भी लिख सकते हैं जो आपने याद कर रखी है, बट मैं आपको अपने अकॉर्डिंग इसमें आंसर लिख कर दे रही हूँ। आप लोग अपने अकॉर्डिंग भी डेफिनेशन लिख सकते हैं अगर आप लोगों को इसकी कोई अनदर डेफिनेशन पता है तो। उसके बाद what do you mean by human rights पूछा गया है, यानी कि मानव अधिकार से आप क्या समझते हैं। तो मानव अधिकार का आपको ये बताया गया है कि मानव अधिकार ऐसा मानक है जो सभी लोगों को सम्मान, स्वतंत्रता, समानता, न्याय और शांति के साथ जीने की अनुमति देता है। यानी कि सिंपल शब्दों में आप लोग ये बोल सकते हैं कि ह्यूमन राइट्स क्या होता है। ह्यूमन राइट्स आपकी सिर्फ नॉर्मल एक ही चीज़ों में नहीं, बल्कि आपकी स्वतंत्रता से लेकर आपकी इक्वालिटी से लेकर आपके जस्टिस से लेकर और आपकी पीस यानी शांति से लेकर ये सब जीने के लिए आपको अनुमति देता है। और ये आपका कब, every person has these rights simply because they are human beings, यानी कि आपको ये बोला है कि हर जो एक सिंगल व्यक्ति होता है उनका अधिकार केवल इसलिए प्राप्त होता है क्योंकि ये मनुष्य होता है और इनको हर चीज़ खुद में ह्यूमन राइट्स है, यानी का खुद में एक मानव का अधिकार है कि वो अपने आप से खुद से फ्रीडम में रह सकता है, अपने पीस में से अगर किसी इंसान को फ्रीडम चाहिए तो उसका खुद का अधिकार है, ऐसा नहीं है कि उस पर कोई दबाव डाला गया है। तो ये आपकी ह्यूमन राइट्स की डेफिनेशन थी। अब आप लोगों को यहाँ पे बोला गया है describe one law relating to children, आपको बच्चों से संबंधित कौन से कानून है उसका वर्णन करना है। तो ये आपका वेरी शॉर्ट में था, बट यहाँ पे मैंने फिर भी आपके तीन लिख दिए क्योंकि अगर आपके लॉ पूछ लिए गए चिल्ड्रन में फोर मार्क्स में तब भी आप लोग इसे लिख सकते हैं। पहला है चाइल्ड लेबर एक्ट जो कि नाइनटीन एटी सिक्स में आया था। दूसरा prohibition of child marriage act जो कि दो हज़ार छह में आया था। उसके बाद है right of children to free and compulsory education act. तो ये तीन आपके लॉ जो किसके अकॉर्डिंग थे, चिल्ड्रन के लिए आए हुए थे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है describe one problem of women education. अब आपको क्या बताना है, एक समस्या का वर्णन करना है वुमेन एजुकेशन यानी कि महिला की शिक्षा से रिलेटेड। तो आपका मेन रीजन क्या है, इलिटरेसी एंड इग्नोरेंस। याद रखिएगा आपका एक मेन प्रॉब्लम यहाँ पे अगर नॉर्मल राइट लिखा होता कि आपको सिर्फ एक प्रॉब्लम बतानी है तो आप नॉर्मली इलिटरेसी एंड इग्नोरेंस लिख के छोड़ देंगे, बट यहाँ पे डिस्क्राइब लिखा है इसलिए आप लोग लिखेंगे is prevalent more in women folk than in men folk and this evil is rampant specially in rural areas and backward communities. यानी कि जो पुरुषों की तुलना में उनके कंपैरिजन में महिलाओं में क्या किया गया है, निरक्षरता और अज्ञानता अधिक प्रचलित है। यह बुराई विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्र और पिछड़े समुदाय के व्याप्त है। यानी कि जो वुमेन एजुकेशन है इसमें आप लोगों को देखा होगा कि जितने भी बैकवर्ड कम्युनिटी है, चाहे वो रूरल एरिया में हो आपके, चाहे ग्रुप में हो, तो इसमें आपके मैन और वुमेन का क्या किया गया अलग अलग से इसमें डिफरेंस किया गया है। Write one feature of world feminism, world feminism का एक फीचर बताना था। Advocate social, political, economic and intellectual equality of for women. तो यहाँ पे एक फीचर है, आप इनमें से कोई सा भी एक लिख दीजिएगा। अब आता है टू थाउजेंड एटीन का प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ, उसमें आप लोगों का पूछा गया था what is feminism. याद रखिएगा दोस्तों, इसमें आपके ट्रू फॉल्स नहीं पूछे जाते, मोस्टली जेंडर के पेपर में आप लोगों से वेरी शॉर्ट के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि मैक्सिमम जितने भी आप लोग कोर्स याद कर रहे हैं उन सबकी डेफिनेशन, कुछ लॉज जो वुमेन के ऊपर, चाइल्ड के ऊपर, गर्ल्स के ऊपर आएंगे, उन लॉज को अच्छे से कर लीजिएगा। What is feminism पूछा है, यानी कि नारीवाद क्या होता है। तो feminism is about all gender having equal rights and opportunity, यानी जितने भी आपके जेंडर होते हैं उसके सेम अधिकार और अवसर के लिए उसे क्या बोलते हैं, फेमिनिज्म। यानी कि वुमेन के सेम इक्वल राइट्स होने के और अपॉर्चुनिटी यानी कि उनका अवसर प्रदान करने के लिए उसे क्या कहते हैं, फेमिनिज्म कहा जाता है। अब इसमें बोला है discuss only one aspect of patriarchy, यानी कि पितृसत्ता का केवल एक पहलू पे आपको चर्चा करनी है। यहाँ पे मैंने ये लिखवाया है कि ये जीवन में कई पहलुओं को आपका प्रभावित करता है। जैसे आपका यहाँ पे आ गया political leadership, right, business management, religious institution. यहाँ पे तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया, आप लोग इनमें से कोई भी एक सिंगल सा पॉइंट लिख सकते हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पे लिख दीजिएगा, अगर बिजनेस से रिलेटेड है या write down to the family home के ऊपर भी आता है, तो इनकी बात मैंने पाट्रियार्की में आप लोगों को बताया भी था। पितृसत्ता में क्या होता है कि पितृसत्ता में सारा का सारा अधिकार किससे होता है, घर के मैन को यानी कि आदमी को ही मिलता है। और उनके अगर आगे का अगर आप लोग बिजनेस भी बताएंगे तो बिजनेस मैनेजमेंट में भी उनके आगे अगर उनका बिजनेस अगर कोई संभालेगा तो बेटे पर उनके आगे जो जन्म लेगा बच्चा, ऐसे ही जनरेशन किस पे जाएगी, मैन से लेकर फिर मैन टू मैन चलती है, तो वो आपके पाट्रियार्की में आती है। तो यहाँ पे आपके वन एस्पेक्ट है, मैंने आपको बता दिया, पॉलिटिकल, बिजनेस, रिलीजियस, इकोनॉमिक, इनमें से आप कोई भी लिख सकते हैं। आप लोग चाहे तो प्रॉपर्टी ओनरशिप को ही लिख दीजिएगा कि प्रॉपर्टी ओनरशिप किसको जाती है, मैन के पास ही रहती है। Write only name of two laws related with the women in India. आप लोगों के एक लॉ जरूर पूछा जाएगा आपके वेरी शॉर्ट में वुमेन से रिलेटेड। अगर आप लोगों को एक सिंगल वीडियो चाहिए शॉर्ट में कि लॉ में, तो आप मुझे जल्दी से जल्द कमेंट करिए, मैं आपको आज ही वीडियो अपलोड करके दे दूंगी। अगर आप लोगों ने with in a one hour में मुझे ज़्यादा से ज़्यादा इसमें लाइक और शेयर का कमेंट कर दिए तो मैं वादा करती हूँ आपको with in a two hour में मैं आप लोगों को एक सिंगल वीडियो लॉज के ऊपर अपलोड कर दूंगी। Write only name of two law related with human of India, यानी कि भारत में महिला से संबंधित केवल दो कानूनों के नाम लिखने हैं। यहाँ पे आप लोगों के मैंने तीन कानून लिख दिए, कौन कौन से, डोमेस्टिक वायलेंस आ गया, स्पेशल मैरिज एक्ट आ गया और इमोरल ट्रैफिक आ गया, जो कि नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में आया था।
इन लोगों के मोस्टली आप लोग ईयरली याद कर लेना, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट था आपका राइट जेंडर इन लैंग्वेज, यानी कि लिंग को भाषा में लिखना है आपको, तो जेंडर लैंग्वेज है तो in just one way of breaking up noun into classes. उसके बाद आपको पूछा गया है जेंडर इनइक्वालिटी बताना है, यानी कि आपके क्लासरूम में जेंडर इनइक्वालिटी से आप क्या समझते हैं। तो gender inequality in school is not only about equal number of girls and boys in classroom, यानी कि आपको क्या बोला है कि जो आपके लैंगिक असमानता है वो केवल सिर्फ आपके कितने लड़के हैं कितनी लड़कियां आपके कक्षा में हैं इसके बारे में नहीं है। It is also about the equal opportunity, यानी कि आपको ये भी बताना है कि ये क्या है, आपका इक्वल अपॉर्चुनिटी के बारे में आपको बताता है। उसके बाद डिफ्रेंशिएट है सेक्सुअल और जेंडर के बीच में, तो सेक्सुअल आपका क्या वर्ड को डिस्क्राइब करता है, ये उन वर्ड को डिस्क्राइब करता है जो उनके यौन भावनाओं का वर्णन करने के लिए होता है, और जेंडर आपका पुरुष है या महिला, इसमें डिफरेंस करता है कि आखिरकार उनका जेंडर कौन सा है। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ आता है, participation of women in decision making in family matter. एक एग्जाम्पल आप लोगों को एक्सप्लेन करना है, यानी कि पारिवारिक मामले में निर्णय लेने में महिला का भागीदार होना, एक उदाहरण के साथ आपको समझाना है। ये क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन मैंने नहीं किया है दोस्तों, तो इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट पे कमेंट, जिसको इसका आंसर पता है वो एग्जैक्ट आंसर इसका कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकता है। जिसका सही आंसर और एग्जैक्ट आंसर मुझे लगेगा वो उसका मैं आंसर पिन कर दूंगी, जिससे कि बाकी बच्चों को हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट मैं आपको टू थाउजेंड नाइनटीन का पेपर डिस्कस कर देती हूँ। तो नाइनटीन में आपको जेंडर की डेफिनेशन पूछी गई थी कि जेंडर से आप क्या समझते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि जेंडर जो होता है वो मेल फीमेल या फिर बॉय गर्ल को क्या करता है, उनकी विशेषता को, उनके करेक्टरिस्टिक्स को बताता है जो सामाजिक रूप से क्या होते हैं, निर्मित होते हैं। रेडिकल फेमिनिज्म क्या होता है, तो रेडिकल फेमिनिज्म एक थ्योरेटिकल है एंड पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव होती है, यानी कि सिद्धांत और राजनीतिक परिप्रेक्ष्य होता है जो हमारे पुरुषों द्वारा महिलाओं के डोमिनेशन यानी कि उनके वर्चस्व पर केंद्रित होती है, उनका मेन सेंटर यानी उनका मेन फोकस होता है। What is female infanticide, तो अब आपको ये बताना है कि फीमेल इन्फेंटिसाइड क्या होता है, यानी कन्या भ्रूण हत्या क्या है। तो यह आपकी एक लड़की को यानी the deliberate killing of a girl child is called feminism, right. तो एक लड़की को जब जानबूझ के उनकी हत्या कर दी जाती है कि वो लड़की है इस नाम से उसकी हत्या कर कर दी जाती है, तो वो आपको क्या कहलाती है, नारीवाद शिशु हत्या। उसके बाद आपको एक लॉ बताना है किसे द्वारा रिलेटेड टू चिल्ड्रन, इसके भी लॉ मैंने यहाँ पे दो तीन लिख दिए हैं और ये आपका एक बार आपने अगर नोटिस किया है तो प्रीवियस ईयर में इसका क्वेश्चन पूछा था जो मैंने आपको यहाँ पे डिस्क्राइब कर चुकी हूँ। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है write two suggestion to removing child marriage, यानी कि आपको बाल विवाह को दूर करने के लिए कोई दो सुझाव देने हैं। तो पहला है आपको empower girls with information skill and support network, यानी कि आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों को सूचना देनी है, उनका स्किल को बढ़ाना है और उनको सहायता करनी है नेटवर्क देकर कि कैसे वो एम्पावर गर्ल यानी कि सशक्तिकरण बन सकती हैं, जिसके क्या होगा, चाइल्ड मैरिज रिमूव हो जाएगा। Provide economic support and incentive to girl and their families, यानी कि लड़कियों को और उनके परिवार को क्या दी जानी चाहिए, आर्थिक सहायता और उनको प्रोत्साहन देना चाहिए जिससे कि चाइल्ड मैरिज को ख़त्म कर दिया जाए। दो आपको मेन कारण बताने हैं डोमेस्टिक वायलेंस के, यानी कि घरेलू हिंसा क्यों होती है, इसके दो कारण बताने हैं। पहला है domestic violence behaviour are learn through observation, यानी जो घरेलू हिंसा के जो व्यवहार होता है वो आपके किसके द्वारा, ऑब्जर्वेशन के माध्यम से सीखा जाता है। और उसके बाद मेन कारण आपका ये भी है कि घरेलू हिंसा तब शुरू हो जाती है जब एक साथी क्या होते हैं दूसरे पर नियंत्रण, यानी कि जो अगर कोई भी एक पार्टनर दूसरे पार्टनर पे क्या करने लगता है, उसे कंट्रोल करने लग जाता है, तो इसके कारण भी क्या हो जाता है, उसे डोमेस्टिक वायलेंस का एक कारण बन जाता है। Write any two reason of girl drop out before completion of primary education. अब आपको क्या करना है, प्राइमरी एजुकेशन पूरी करने के लिए पहले लड़कियों को स्कूल छोड़ने के कोई दो कारण है। पहला तो ये भी हो सकता है कि फेलियर एट एग्जामिनेशन, यानी कि जो लड़कियां होती थी वो फेल हो जाती थी, तो उसकी असफलता के कारण भी हो सकता है। और उसके बाद आपका आएगा poor learning outcome and cost, यानी कि आपके खराब सीखने के परिणाम जो थे और जिसमें पैसे खर्च हो रहे हैं, इसके वजह से भी क्या हो जाता था, स्कूल ड्रॉप आउट करवा दिया जाता था उनके पेरेंट्स के द्वारा। What do you mean by class, ये भी एक आपका रिपीट क्वेश्चन आया हुआ है प्रीवियस ईयर का, क्लास की डेफिनेशन लिखनी है तो आप लोगों को ये मैं बता चुकी हूँ। नेक्स्ट आपका एम सी क्यू पूछा गया है, get the odd one out. पहला है group discussion, seminar, symposia. Symposia वो होता है दोस्तों जो कि आपकी एक मीटिंग के द्वारा, या आप ये बोल सकते हैं जो मीटिंग आप लोगों की कराई जाती है उसे सिम्पोसिया बोला जाता है। और portrayal of women in advertisement, तो आप लोगों का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये आपका इसमें ऑड वन हैगा। नेक्स्ट आता है आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी का पेपर, तो इसमें आप लोगों को कास्ट की डेफिनेशन पूछी गई, ये भी आपका रिपीट क्वेश्चन है, क्लास और कास्ट का आपका रिपीट क्वेश्चन आया हुआ है। तो आपको जाति से आप क्या समझते हैं, a caste is a social group that include people of the same economic status, occupation और रैंक, यानी कि जाति क्या होती है, आपका ऐसा सोशल ग्रुप होता है जिसमें उनकी क्या चीज़ें, उनका इकोनॉमिक स्टेटस, उनकी व्यवसाय यानी कि ऑक्यूपेशन और उनकी रैंक, ये सब क्या चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें शामिल होती है, वो आपके क्या कहलाता है, कास्ट कहलाता है। डोमेस्टिक लेबर यानी कि घरेलू श्रम क्या होता है, तो domestic labour refer to the different role and responsibility that need to be completed within the household. For example के लिए यहाँ पे child rearing and house work, यानी कि जो आपके डोमेस्टिक लेबर की डेफिनेशन है उसमें बोला है कि इसमें अलग अलग तरीके की भूमिका और जिम्मेदारियों को एक्सप्लेन किया गया है, जिनके घर हो, चाहे उनकी घर की जितनी भी पूरी, आप ये बोल सकते हैं घर की जितनी भी आवश्यकता है उसको पूरे करने के लिए, उदाहरण के लिए चाहे आपका घर का काम करना हो या फिर बच्चों का पालन पोषण करना हो, तो ये होता है आपका domestic labour. What is the language of a new marker of discrimination against girl in the context of employment? कौन सी भाषा का यहाँ पे है, इंग्लिश आएगा। इस वाले क्वेश्चन में भी डाउट है, इसका एग्जैक्ट आंसर किसी को पता हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं।
ब्लैक फेमिनिज्म क्या है, ब्लैक फेमिनिज्म का बताना आपको आखिरकार ब्लैक नारीवाद का आपका डेफिनेशन क्या है। दोस्तों आप लोग अपने अकॉर्डिंग इनकी डेफिनेशन चेंज कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं है, बट अदरवाइज इसमें आप लोग एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। I hope आप लोगों को बेनिफिशियल हो। ब्लैक फेमिनिज्म बताना है कि नारीवाद क्या एक दर्शन है जो एक विचार पर आपका फोकस करता है, right. Black women are inherited valuable that liberation is a necessity not an against somebody else but because our need as human person for autonomy। तो आप लोग ये डेफिनेशन देख लीजिएगा। एन सी ई आर टी से आप क्या समझते हैं, तो एन सी ई आर टी में आपका आएगा कि एन सी ई आर टी आपकी एक National Council of Educational Research and Training, इसकी आप लोग फुल फॉर्म कर लीजिएगा, आ सकती है आपके एग्जाम में, जो कि किसके द्वारा, सी बी एस ई का द्वारा केंद्रित किया गया है। स्कूल एग्जामिनेशन एजुकेशन यानी कि शिक्षा बोर्ड है, एक, एक स्कूल की परीक्षा है, या फिर एक आपका सेकेंडरी यानी कि बोर्ड ऑफ सेकेंडरी है, मतलब केंद्रित माध्यमिक के रूप से आपका एन सी ई आर टी का मतलब होता है। यानी आप डेफिनेशन लिख दीजिएगा और बता दीजिएगा कि सी बी एस ई का मतलब इसमें केंद्रित माध्यमिक या फिर स्कूल की परीक्षा या फिर जो शिक्षा बोर्ड होती है उसे एन सी ई आर टी कहा जाता है। अब आपका आता है ह्यूमन राइट्स से आप लोग क्या समझते हैं, यानी कि मानव के अधिकार। तो human rights are the rights and freedom that we all we all have, यानी कि मानव का अधिकार वह अधिकार होता है जो एक तरीके से सबके पास इंडिपेंडेंस यानी फ्रीडम यानी स्वतंत्रता दे देता है, जो कि क्या होता है हम सभी के पास है। उसके बाद आपको एक कारण बताना है डोमेस्टिक वायलेंस होने का, तो आप लोग लिख लीजिएगा। एम्पावरमेंट का क्या मतलब होता है, सशक्तिकरण से आप क्या समझते हैं, इसकी डेफिनेशन यहाँ पे शो करी हुई है। It is a process of becoming stronger and more confident, यानी कि एक ये प्रक्रिया है जो कि आपको मजबूत करता है और आपको क्या करता है, एक आत्मविश्वासी बनाता है, specially in controlling one life and calming one right, यानी कि आप लोग बोलेंगे तो स्पेशली आपका विशेष रूप से किसी के जीवन को कंट्रोल करना या उसके अधिकार पर जो हम दावा करने में होता है तो वो क्या होता है, वुमेन एम्पावरमेंट होती है। उसके बाद आपको दो लॉ बताने हैं related to girl in India, यानी कि भारत से लड़कियों से रिलेटेड। तो यहाँ पे दो एक्ट मैंने यहाँ पे बता दिए, आप लोग कोई भी एक्ट लिख सकते हो, कोई भी लॉ जो आए थे आप लोग को अगर पता हो उसके अलावा तो कोई भी दो टू लॉज आप लोग लिख सकते हैं। अब आपको टेंथ पूछा गया है, सेलेक्ट the correct answer, तो आपको बताना है, सही उत्तर बताना है कि निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले भारत में प्राथमिक शिक्षा के स्तर पर अपव्यय और ठहराव की ओर ध्यान आकर्षित किया था। तो इसका आंसर आपका आएगा हरतोग कमेटी ने, गोखले और गांधी जी ने नहीं आएगा, Hartog committee is the right answer. तो I hope दोस्तों आप लोगों के सारे के सारे क्लैरिफाई हो जाए और आप लोगों का एग्जाम काफ़ी हद तक अच्छा चला जाए। तो मेरी तरफ से आपको बेस्ट ऑफ लक है। बाकी जो भी इसमें क्वेश्चन छूटे हैं या आपको कोई लग रहा है कि कोई क्वेश्चन में कुछ अलग तरीके का आंसर आना चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं कि इससे इजी वे में काफ़ी अच्छा, जिससे कि आप लोग काफ़ी स्टूडेंट को हेल्प भी कर सकते हैं। बाकी आप लोग टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिएगा ग्रुप में, जिसमें अगर कोई भी डाउट या क्वेरी आप लोगों को पूछना हो तो आप लोग उस पर क्लियर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो बस इतनी है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो पे मिलती हूँ। Thank you for watching.